हेलो वेलकम, नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका अपने यूट्यूब चैनल ONLY SUCCESS में। और आज के इस वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं KVS का जो TGT PGT या पीआरटी आपने फॉर्म भरा है तो उससे रिलेटेड एक नोटिस आया है, उसके बारे में बात कर लेंगे। और फिर बात करेंगे कि KVS का जो एग्ज़ाम है उसकी क्या तैयारी है, कब तक आपका एग्ज़ाम हो जाएगा तो आपको कब तक तैयार अपने आप को कर लेना है एग्ज़ाम के लिए, उसके बारे में बात करेंगे। फिर जो यूपी का TGT PGT exam है ये किस आयोग से होगा इसके बारे में बात करेंगे, क्योंकि अभी हाल में लास्ट वीडियो मैंने आपको बताया था कि जो दूसरा एक आयोग है जिससे सारी शिक्षा संबंधित सारी भर्तियां हैं उसी आयोग से की जाएंगी, तो उसके बारे में बात करेंगे। तो इस वीडियो को एंड तक ज़रूर देखिए और इसके बाद कोई डाउट रहता है तो आप कमेंट में ज़रूर पूछिए, अगर मुझे जानकारी होगी तो मैं ज़रूर आप पे वो साझा करूँगा आप लोगों से। और अगर आप अभी तक CHANNEL सब्सक्राइब नहीं किया आपने तो इस CHANNEL को प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिए, लाइक करिए और शेयर भी किया करिए। और अगर आपको कोई ऐसी जानकारी जो आपको चाहिए एग्ज़ाम संबंधित तो आप बताइए, वो मैं कोशिश करूँगा वीडियो के माध्यम से आपको साझा कर सकूँ आप लोगों से। और टेलीग्राम से जुड़ जाइए, डिस्क्रिप्शन में उसका लिंक दिया हुआ है, वहाँ पे करंट अफेयर्स की जो वीडियोज़ हैं, अभी हालांकि इकतीस दिसंबर तक का जो लास्ट वीकली वीडियो है वो अभी अपलोड नहीं हुआ है, आज शाम तक हो जाएगा वो भी। तो अगर आप KVS की भी तैयारी कर रहे हैं, किसी भी एग्ज़ाम की तैयारी कर रहे हैं, तो वीकली बेसिस पर करंट अफेयर्स वहाँ से आप लोग पढ़ सकते हैं, उसका पीडीएफ भी वहाँ पे आपको मिल जाएगा। अब एक एक करके सारी चीज़ें हम लोग डिस्कस कर लेते हैं। KVS जो TGT PGT है, तो सबसे पहले तो ये देखिए, अगर आपने फॉर्म भरा उसकी लास्ट डेट दो तारीख को हो गई है, तो अब फॉर्म भरने की तिथि तो समाप्त है। अब जो नया नोटिस जारी हुआ है वो अगर आपके फॉर्म में कोई त्रुटि हो गई है तो उसके सुधार के लिए जारी है। तो नोटिस देख लेते हैं एक बार। ये देखिए, ये नोटिस है, ये केंद्रीय विद्यालय संगठन ने ये पाँच तारीख को रिलीज़ किया है। ये डेट आप देख पा रहे होंगे इधर पे, ये पाँच तारीख है। तो ये पाँच तारीख का नोटिस ये कल आया था। और इसमें नोटिस में है क्या कि इसमें अगर आपने फॉर्म भरा है तो तीन चीज़ें छोड़ दीजिए। अगर आप except application number, mobile number और ईमेल आईडी, तीन चीज़ों को छोड़ के इसके अलावा अगर कोई भी ऐसी चीज़ है जो गलती हो गई, सिग्नेचर, फ़ोटो या कोई भी डिटेल डालने में आपका डीओबी में कोई भी अगर गलती हो गई है तो इसको आप करेक्शन कर सकते हैं। और ये विंडो आज से खुल जाएगा। आज कब से खुलेगा, कब से कब तक रहेगा, ये देख लेते हैं। ये छः तारीख यानी कि आज छः तारीख दोपहर में दो बजे से लेके आठ तारीख को रात में ग्यारह बज के फिफ्टीन, मतलब वो आठ तारीख तक रहेगा, यानी कि दो दिन का समय है। तो बिना गलती किए हुए जो भी करेक्शन आपको करना है कर लीजिए। आपने जो भी फॉर्म भरा है उस करेक्शन को, इसका लिंक जो है आपका ऑफिशियल वेबसाइट पे जाएंगे, वहाँ पे इसका लिंक मिल जाएगा, वहाँ से डायरेक्टली जाके आप इसको करेक्शन कर सकते हैं। तो बिना देर किए इसको करेक्शन कर लीजिए, और बिना, क्योंकि अगर करेक्शन नहीं कर हो सकता आपका फॉर्म भी रिजेक्ट हो जाए। तो ये सभी के लिए है, ये चाहे आप टीचिंग या नॉन टीचिंग आपने भरा, लाइब्रेरियन का है, यूडी मतलब जो भी है, प्रिंसिपल है या वाइस प्रिंसिपल है, जितना भी आपने फॉर्म भरा है, ये सबके लिए विंडो करेक्शन के लिए ओपन हुआ है। तो इसको बिना देर किए भर दीजिए। इससे रिलेटेड इतना ही है। अब अगली बात कर लेते हैं एग्ज़ाम को लेके।
अब ये देख लीजिए कि ये करेक्शन वाली बात तो ख़त्म हो गई है। अब एग्ज़ाम डेट को लेके अगर आप तैयारी कर रहे हैं तो मैंने लास्ट में बोला भी था कि अगर आप यूपी TGT PGT का एग्ज़ाम फ़िलहाल तो अभी फैब में तो नहीं है, तो केवी का फॉर्म भर दिया। अब जिन लोगों ने फॉर्म भरा होगा वो धीरे धीरे महसूस कर भी पा रहे होंगे कि ये उनका डिसीज़न सही भी है, और जो लोग चूक गए हैं अब उनको इस बात पे थोड़ा पछतावा तो करना ही पड़ेगा। केवी का फॉर्म आपके लिए एक अच्छा विकल्प था नौकरी के लिए। अब यह है कि इसका एग्ज़ाम है, मैंने आपको बोला था लास्ट वीडियो में कि ये मार्च में आपका एग्ज़ाम हो जाएगा टीजीटी मिड ऑफ मार्च में TGT PGT का। लेकिन एक जानकारी निकल के आ रही है, मतलब वो एक थोड़ा सा मतलब इसमें होता है क्या, KVS में कई सारे जो फॉर्म एक साथ भरे गए हैं, तो इसमें ये एक लॉजिकली एक चीज़ें होती हैं कि मतलब शुरू कहाँ से होगा आपका टीजीटी या पीजीटी का एग्ज़ाम जो है कब तक हो जाएगा। अभी जो जानकारी निकली थी, अब उसमें ये सुन रहे हैं कि जो सेंटर्स का अलॉटमेंट है ये ऑफिशियल एक मतलब जो जानकारी हो सकती है उसके माध्यम से था। अब इसमें एग्जैक्ट डेट तो जानकारी बताना मुश्किल है यहाँ पे कि आपका एग्ज़ाम किस डेट को हो जाएगा। ऐसा माना जा रहा है कि फरवरी फर्स्ट वीक से आपके एग्ज़ाम्स KVS के शुरू हो जाएंगे। TGT PGT की बात नहीं कर रहा हूँ, आप KVS की बात कर रहा हूँ, यानी कि जो पीआरटी है, KVS है, या वो टीजीटी है, पीजीटी है, इनके फरवरी फर्स्ट वीक से, यानी कि 10 फेब अगर आप मान के चलते हैं, क्योंकि इनका ऐसा सुन रहे हैं कि जो भी लैब का, क्योंकि ऑनलाइन एग्ज़ाम है <clears throat> तो लैब का जो बुकिंग वगैरह होती है वो सारी हो चुकी है, उसमें जो भी मॉक ड्रिल होना है उन, उन स्टाफ का जितना भी होना है, तो 10 फेब से आपके एग्ज़ाम शुरू हो जाएंगे और उसके बाद में आपका जो भी प्रक्रिया है आपका एग्ज़ाम कभी भी हो सकता है। तो फेब से लेके मार्च तक आपकी कोई भी डेट हो सकती है। अब मैं ये नहीं कहूँगा कि मैंने पिछली बार मिड मार्च बोला था, वो बोला था मैंने, बट अब जैसी एक डेवलपमेंट होती है उसके हिसाब से मैं आपको अपडेट यही कर रहा हूँ कि मिड मार्च वाली जो डेट है इसको पकड़ के मत बैठिए। फरवरी से लेके मार्च तक आपका एग्ज़ाम कभी भी हो जाएगा। हो सकता है कि 20 फरवरी से लेके मिड मार्च तक आपकी कोई डेट रहे, या मतलब इतना लंबा विंडो आपको इसलिए दे रहा हूँ कि मिड वाला जो मार्च है इसमें किसी भी तरीके का डाउट अगर है तो उसको भूल जाइए, क्योंकि अगर जो लैब्स हैं ऑनलाइन एग्ज़ाम के लिए अगर बुक हो गई हैं तो उसमें बहुत ज़्यादा समय नहीं लगेगा, फिर एग्ज़ाम आपके होने शुरू हो जाएंगे। तो आपकी जो भी तैयारी है, आपके पास एक महीना आप मान के चलिए, जो भी तैयारी है इसके हिसाब से मैं, मैं ये मान के चल रहा हूँ तैयारी आपकी पहले से ही चल रही होगी, क्योंकि आप यूपी का एग्ज़ाम दे रहे होंगे या कोई भी स्टेट का दे रहे हैं या KVS का ही देना है, तो आप पहले से ही सब्जेक्ट या जो भी है तैयारी कर रहे होंगे। तो अब रिवीजन मोड है या जो भी है, एक महीने के लिए अपना तैयारी उसी हिसाब से करके चलिए कि आपकी 15 फरवरी तक एग्ज़ाम की तैयारी कंप्लीट हो जाए, यानी कि एक महीना है। आज के बाद आपका एग्ज़ाम कभी भी हो जाएगा, उसके लिए आप तैयार रहिए। तो कोई सरप्राइज़ नहीं है, पहले से इसलिए बता दिया। और अब बात कर लेते हैं यूपी TGT PGT का जो एग्ज़ाम है उसके बारे में। TGT PGT का एग्ज़ाम है, अब पता ही है खिचड़ी क्या हो चुकी है। अब सारे आयोगों को मिला के एक आयोग बना दिया गया, मतलब ब्लूप्रिंट है, बनाया नहीं गया। अब इसमें कई सारी चीज़ें हैं। एक अच्छी खबर तो यही थी कि सभी जगह अगर एग्ज़ाम एक आयोग से होंगे तो टाइमली टाइम टेबल आएगा, एग्ज़ाम कैलेंडर आएगा, तो आपका समय पे एग्ज़ाम हो जाएगा। बट एक दुविधा ये भी है कि अगर आयोग जो लखनऊ में जो यूपी ट्रिपल एस सी वाला आयोग है, अगर उसकी तरह इसकी कार्यशैली हो गई तो आपको यूपी ट्रिपल एस सी आप अगर फॉर्म भरते होंगे तो पता भी होगा कि लेखपाल हो चाहे मंडी परिषद हो, वीडियो हो, जितने भी एग्ज़ाम है अभी तक कोई भी एग्ज़ाम क्लियर हुआ ही नहीं है। तो ये बहुत ही मतलब पेनफुल प्रक्रिया है यूपी ट्रिपल एस सी वाली। तो कहीं इसकी हालत लखनऊ में शिफ्ट होने की वजह से कहीं वैसी ना हो जाए कि डर ये भी है। अच्छा, अब ये है कि अब जो होगा सो होगा, क्योंकि ये सरकार जो करवा रही है वो मतलब मैं तो बहुत ज़्यादा मतलब मुझे तो पसंद क्या मतलब खुश ही नहीं हूँ मैं तो, और पता नहीं कैसे होगा भविष्य इसका। दूसरा ये है कि एग्ज़ाम इसका किस आयोग से होगा ये एकदम बिल्कुल भी कंफर्म किसी को भी नहीं है। जो, जो भी जो कह रहा है मुझे नहीं लगता उसके पास कोई ऐसी जानकारी है कि TGT PGT का एग्ज़ाम आपका इस नए आयोग से होगा या पुराने आयोग से होगा या जैसे भी है, अभी कोई जानकारी नहीं है। लेकिन एक चीज़ ये ज़रूर हो गई है कि आपका <clears throat> सॉरी कि जितना एग्ज़ाम को डेट को लेके एक अनिश्चितता की स्थिति है वो बन गई है, चाहे वो हायर का हो, TGT PGT का हो, तो आपका मई जून तो आप फिर भी मान के चलिए ये मिनिमम है आपका, इससे पहले एग्ज़ाम मिनिमम नहीं होगा। इसके आगे बढ़ जाए, आयोग नया आयोग से करते हैं या पुराने से करते हैं, ये तो समय भी पता लगेगा। और दूसरा ये कि अगर आप तैयारी कर रहे हैं KVS का एग्ज़ाम तो KVS का दे दीजिए। TGT PGT यूपी वाला है मिनिमम मई या जून तक ये खिंचेगा ही खिंचेगा, तब तक अगर आपको जो तैयारी करनी पढ़ना है या इसी को अच्छा करना है वैसे कर लीजिए, या कुछ दूसरा और कोई बेहतर विकल्प बीच में दिखता है जॉब को लेके वो आप उसको काम कर सकते हैं। इसको पकड़ के यूपी क्योंकि एक बड़ा एक ऐसी मतलब दलदल हो गया है एग्ज़ाम को लेके, पता ही नहीं है कब क्या होगा, किसी को भी नहीं पता। ये सरकार ने सबको जो है घुमा के रखा हुआ है। तो बस मेरा तो यही कहना है कि तैयारी करते रहिए, KVS का एग्ज़ाम नज़दीक अगर भरा है तो इसकी तैयारी जम के करिए। बाकी और कोई डाउट रहता है इस जानकारी के अलावा तो कमेंट में पूछिए, मैं कोशिश करूँगा आपको बताऊँ। स्वस्थ रहिए, मस्त रहिए। सब्सक्राइब ना किया तो CHANNEL सब्सक्राइब कर लीजिए। कोई और जानकारी चाहिए तो ज़रूर बताइए। बहुत बहुत धन्यवाद।